Top 3 Best Gaming Smartphone Under 9000 तो यार आज मैं आपको Gaming Smartphone बताऊँगा Top 3 नहीं मैं बताने वाला Top 4 बताऊँगा जो भी आप लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं ज्यादा दो में गराब नहीं करते हैं सीधा No.4 की No.4 की बात करूँ No.4 पर यार मैंने रखा है Samsung Galaxy M02S को अगरे स्मार्टफून की बात करूँ सबसे पहले भी मैं आपको ये चीज बता देना चाहता हूँ कि ये तीन कलर्स में देखने को मिलता है Samsung का फून है Trusted Branded Top Brand में से आता है यार मुझे बहुत आसे बंदे मैसी करते हैं जिनको Samsung का ही फून चाहिए होता है तो बही अगर आप भी उनमें से आते हैं तो आप जा सकते हो Samsung Galaxy M02s किया हो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि दो वेंड में फून देखने को मिलता है 3GB RAM के साथ and 4GB RAM के साथ जो 3GB RAM वेरेड है वो आपको 8000999 के बजट में देखने को मिल जाता है इसमें आपको HD Plus Display देखने को मिलनेगी जो की Infinity V Cut Display ठीक है आपको Snapdragon की और से प्रसेसर देखने को मिल जाते है जो की Foreign Nanometer Technology के साथ बेस्ट है ओपरेडिनी से इसने की बात हों आपको Android 5 version 10 देखने को मिल जाता है ट्रिपल कैमरा मिल जाता है प्रस आपको 5 Megapixel के साथ Selfie देखने को मिल जाता है तो इसमें आपको 5000 mh की बैटरी देखने को मिल जाते है तो यार सैमसंग के फून की खास से यह आपको यह देखने को मिल जाता है कि इसका grey color इसको जादा suit करता है and मैं आपको यह भी चीज बता देना चाता हूँ कि plastic frame में देखने को मिल जाता है लेकिन इसकी build quality बहुत ही जाता सही है अगर आपके हाथ से phone गिर भी जाता है कहीं पर भी गिर जाता है तो कोई भी problem नहीं आने वाली तूटने वाला खराब नहीं होने वाला आप normally easily use कर सकते हो अगर आपने long time पर भी use करना है आप कर सकते हो and अगर आपका बज़े 9000 होना है आपके बज़े range में पूरा fit हो रहा है प्लस मैंने जो link है वो bind link description box में दिया हूँ है अगर आपने चाओर करना है specification खुद देखना चाते हो तो देख सकते हो अभी बात करें main specification की थोड़ा से deeply में आपको बता देता हूँ यह display की बात करूँ इसमें आपको 6.5 inch की PLS IPS display देखने को मिल जाते है जो की samsung की और से खुद की ही अपनी देखने को मिल जाते है processor की बात करूँ आपको snapdragon 450 देखने को मिल जाता है जो की 40 nanometer technology के साथ based है battery की बात करूँ आपको 5000 mAh की battery देखने को मिल जाते है 15 watt का 5 charger देखने को मिल जाता है camera की बात को triple camera मिल जाता है 30 megapixel प्लस 2 megapixel प्लस 2 megapixel selfie की बातों को 5 megapixel selfie देखने को मिल जाते है storage की बात करूँ यह 3 and 4 GB RAM varied के साथ आता है मैंने आपको पहले भी बता दिया आपके 3 GB RAM जो है वो आपको 8999 के budget range में देखने को मिल जाएगा तो बही main specification मैंने आपको बता दिये Samsung Galaxy M02s के अगर आपने smartphone क्या हो जाना है आप जा सकते हो लेकिन जो मैं आगे phone बताऊंगा वो और भी सही होने वाले लेकिन अगर आपको एक non-channel smartphone चाहिए आपके लिए perfect deal हो जाएगा Samsung Galaxy M02s आगे बात कर लेते हैं नम्बो थ्री की बात कर लो नम्बो थ्री पर यार मैंने रुख है Realme Narzo 30A को अगर इस smartphone की बात करूँ सबसे पहले मैं आपको ये चीज़ बताने जाता हूँ कि ये smartphone भी आपको दो वेरिड में देखने को मिलेगा जो 3GB RAM वेरिड है वो आपको 9000 के budget range में देखने को मिल जाता है phone दो girls में आता है दोनों girls इसको बहुत ही ज़्यादा suit करते है and इसकी look, design, build, quality तो आपको अपको अपर देखने को मिली जाते है उसके साथ साथ प्रसेसर की बात को नो इसमें आपको media deck की और से प्रसेसर देखने को मिल जाता है जो की 12 nanometer technology के साथ based है तो भी अगर आप high setting पे gaming करना जाते हो आप easily normally कर सकते हो आपको HD plus display मिल जाते है आपको dual camera देखने को मिल जाता है लेकिन आपको 4K option इसमें नहीं देखने को मिलता आप 4K में शूट नहीं कर पाऊगे इसमें आपको 6000 mAh की battery देखने को मिल जाते है 6000 mAh की battery मतलब आपको दो दिन तो normally निकल जाएंगे जैसे भी आपने use करना है जितना भी आपने heavy work करना है जब कोई भी काम करना जाते हो आप easily normally कर सकते हो प्लस ये smartphone reverse charging support करता है जो कि इस smartphone का एक plus point आ जाता है जो कि आपके लिए ही helpful होने वाला अगर आपकी दूसरे phone की battery खतम जल्दी हो जाती है तो अभी बात कर लेते हैं इसके main specification की तो display की बातों को 6.5 inch की IPS LCD देखने को मिल जाते है प्रसेसर की बातों का इसमें आपको media deck Helio G85 देखने को मिल जाता है जो की 12 nanometer technology के साथ based है बैटरी की बातों को 6000 mAh की बैटरी मिल जाते है ठावन वाट का फार्ट चार्जर मिल जाता है प्लस reverse charging support करता है camera की बातों को dual camera मिल जाता है लेकिन आपको 4K option नहीं मिलता सेल्फी की बात करूँ आपको 8 में आपके साथ सेल्फी मिल जाते है storage की बात करूँ आपको 3GB वेर्ट जो है वो आपको 9000 के बज़ेट में देखने को मिल जाता है price की बात को 9000 के बज़ेट में realme narzo 30 ये देखने को मिल जाएगा तो मैंने आपको बता दियो realme narzo 30 ये अगर आप इस smartphone के आप जाना चाहते हो आप जा सकते हो आपको long battery lab मिल जाते है processor भी आपको सही मिल जाता है and design look wise देखा जाए phone बहुत ही जादा अप पर है buying link में in description box में दिया हुआ अगर आप खुद check out करना जाते हो specification पढ़ना जाते हो phone को check out करना जाते हो तो भी आप check out कर सकते हो आगे बात कर लेते है number 2 की number 2 की बात करूँ number 2 पे यार मैंने फिर से रखा है realme की और से smartphone मैं बात कर रहा हूँ realme narzo 20A की अगर इस smartphone की बात करूँ यह smartphone आपको दो colors में देखने को मिलता है silver color में and आपको देखने को मिलेगा blue color में दोनों color इसको बहुत ही जादा suit गरते है snapdragon की और से आपको processor देखने को मिल जाता है जो की 11 nanometer technology के साथ based है तो भी अगर आप hardcore gaming के लिए like smartphone देख रहे हो आपके लिए यह smartphone perfect deal हो जकता plus अगर आप camera की according जो है वो smartphone देख रहे हैं अगर आपको बजले 9000 है यह smartphone भी आपके लिए perfect deal हो जकता because आपको triple camera मिल जाता plus आपको 4K video recording option भी देखने को मिल जाता आपको HD plus जैसे पे मिलेगी जो की gorilla glass 3 की production के साथ आती है 5000 mAh की battery मिल जाती है reverse charging भी sport करता है और प्रेणी सेस्तों की बात को इसमें आपको Android 10 देखने को मिलेगा plus face unlock and fingerprint sensor की गारा भी आपको इसमें देखने को मिल जाता है जो की इस smartphone की खास है देक plus point थोड़ा सा आ जाता है तो यह display की बात हो आपको 6.5 inch की HD plus display मिल जाता है प्रसासर मैंने आपको पहले बता दिया कि 11 nanometer technology के साथ snapdragon की और स्याता snapdragon का जो प्रसासर होता है सच में तगड़े होता है आप gaming कर सकते हो normally easily कर सकते हो storage की बात करूँ यह आपको 4 GB RAM and 3 GB RAM के साथ देखने को मिलागा जो भी आपके बज़ेट में सेट बैड़ाता है आप उसके और जा सकते हो battery की बातों को फांस और नमेज की battery मिल जाता है camera की बातों को triple camera मिल जाता है जिस पर आप 4K video shoot कर सकते हो selfie की बातों को 8 map अकसा selfie मिल जाती है प्राइस की बात करूँ यह smartphone आपको 8,000 से लेके 9,000 के budget range में देखने को मिल जाता है 9,000 से थोड़ा सा अपर इसका budget शायद जा सकता है link मैंने बायो में दिया हो है भी अगर आपने चाओड करना है आप चाओड कर सकते हो देखना जाते हो लेना जाते हो जैसे भी करना जाते हो आप कर सकते हो तो मैंने आपको बता दिया Realme Nars 20 AK यह smartphone भी सच में बहुत ही जादा सही है इसका design हो गया प्लस इसके जो specification है 9,000 के budget range में आपको 4K option मिल जाना fingerprint मिल जाना, face unlock मिल जाना long battery lock मिल जाना वो चीज़ सच में matter करती है इस चीज़ को आप ध्यान में रखना अगर आप Realme लगर हो तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा सही चीज़ होने वाली है आप जा सकते हो इस smartphone के और आप यह आँगी बात करते है No.1 की No.1 की बात करो No.1 पर यार मैंने रखा तग्रे मिल जाते हैं मैं आपको स्पैसिफिकेशन बता देता हूं थोड़ा सा deeply बात कर लेते हैं तो अगर मैं फून की बात करना हूं सबसे पहरे यह चार कलर में देखने को मिलता है ग्रे कलर इसको ज्यादा जूट करता है दो वेंड में देखने को मिलता है जो भी आपके बजल रेंजी में सेट बैटता है आप उसके और जा सकते हो स्टोरेज आपको डिफरन देखने को मिलेगी वैसे तो यह 4GB विरिण के साथ देखने को मिलता है 64GB स्टोरेज प्रस 128GB स्टोरेज में आपको कहने जाता हूं डिस्प्ले देखने को मिल जाते है जो कि गुडिला ग्लास 3 की प्रटैक्शन के साथ आती है कॉर गैमरा सेड़ा मिल जाते है जिस पे आप 4K वीडियो शूटर नहीं कर सकते है जो कि तोड़ा सा तच में एक मानस मट आ जाता है लोंग मेंटरी लाइफर प्लस आपको फून जो है वो प्लास्टिक फ्रेम में देखते हैं को मिलेगा तो अगर आपने यूज करना है आपको केस डाल करी इसको यूज करना पड़ेगा नहीं तो सक्राय जाने के डर रहते हैं और कोई भी रीजन नहीं है मैंने आपको बता जिए रेडमी नाइन प्रायम के अभी एक चीज में आपको क्लियर कर देता हूं तो अगर आपका बड़ नाइन थाजन से थोड़ा सा एक्ट्रा चल जाता 500 अगर आप एक्ट्रा पे कर सकते हो आपके लिए पॉफेक्ट डील हो जागा रेडमी नाइन प आप इन तिनों स्मार्टफोन में से कोई भी लेना जाते हो अप ले सकते हो अगर मेरा बजेट नाइन थाजन होता तो बही मैं जाता है रियल में नाजो ट्वेंटी किया और बिकाज उसका डिजाइन उसके लुग उसके स्पैसिफिकेशन एड़ रिकॉर्डिंग उप्श अगर आपको मेरी विर्च्च लेगwiąz वीडियो को लाइक करतें दोस्तों को बेतें दोस्तों की बीधें उनको भी कातने च्यांको को सब्सक्राब वीडियो को करतें लाइक अनि इस्टनाग्राम पेकोले फ़ोलो लिंक वगर आज़ आपको डिस्क्रेपशन बॉक्स में दे